नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी। आप देख रहे हैं Magadh Samvaad यूट्यूब चैनल। आज की ताज़ा व बड़ी खबर, औरंगाबाद में मोबाइल ऐप से बन रही है शिक्षकों की उपस्थिति। एक तरफ स्कूलों में मोबाइल ऐप के द्वारा उपस्थिति बनाने को लेकर प्रशासन जहां सख्त है, वहीं शिक्षक संघ इसका कर रहे हैं विरोध। मोबाइल ऐप का शिक्षक कर रहे हैं विरोध, प्रशासन लागू करने पर है सख्त। मोबाइल ऐप से हो रही है स्कूलों की मॉनिटरिंग, शिक्षकों ने की बैठक, बनाई रणनीति। बिहार राज्य शिक्षक समन्वय समिति ने कहा, शिक्षक ऐप का नहीं सिस्टम का करती है विरोध। अब पूरी खबर विस्तार से। बिहार प्रदेश के औरंगाबाद जिले में स्कूलों में शिक्षकों की उपस्थिति 20 नवंबर से मोबाइल ऐप से बनना शुरू हो गया है, लेकिन तकनीकी कारणों के कारण कुछ स्कूलों में यह मोबाइल ऐप काम नहीं करने के कारण यह सिस्टम लागू नहीं हो पाया है। औरंगाबाद जिले में सभी प्राथमिक एवं मध्य विद्यालयों की मॉनिटरिंग ऐप से बुधवार से शुरू हो गई है, लेकिन अधिकांश जगहों पर यह ऐप काम नहीं कर सका। कई शिक्षकों के मोबाइल में डाउनलोड ऐप ही डिलीट हो गया। साथ ही जब शिक्षकों ने सेल्फी लेकर फोटो अपलोड करने का प्रयास किया तो ऐप खुला ही नहीं।
लेकिन
विद्यालयों की रिपोर्ट मोबाइल ऐप के द्वारा समय पर भेजी भी गई है। इस संदर्भ में लोगों ने बताया कि तकनीकी गड़बड़ी के कारण मॉनिटरिंग सिस्टम प्रभावित हुई है। यह नई व्यवस्था है और कमी को जल्द ही ठीक कर लिया जाएगा। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि औरंगाबाद जिले के सभी प्राथमिक और मध्य विद्यालय में School monitoring app से उपस्थिति बनना बुधवार से शुरू हो गया है। मोबाइल ऐप सिस्टम का विरोध अब शिक्षक संघों के द्वारा होना शुरू हो गया है। शिक्षक संघ बैठक कर इस मोबाइल ऐप का विरोध कर रहे हैं। स्कूलों की मॉनिटरिंग के लिए लागू होने वाले मोबाइल ऐप को लेकर प्रशासन व शिक्षक आमने सामने हैं। जिले भर में शिक्षक इस मोबाइल ऐप का लगातार विरोध कर रहे हैं, तो वहीं प्रशासन इस सिस्टम को स्कूलों में लागू करने को लेकर सख्त है। बुधवार यानी 20 नवंबर को बिहार राज्य शिक्षक समन्वय समिति के बैनर तले विभिन्न संगठनों के शिक्षकों ने बैठक की और इस ऐप का विरोध किया। गेट स्कूल के सभागार में आयोजित बैठक की अध्यक्षता प्राथमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष सह समन्वय समिति के संयोजक महेंद्र सिंह ने की। बता दें कि इस बैठक में बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ के जिलाध्यक्ष रमेश कुमार सिंह, बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ के जिलाध्यक्ष मृत्युंजय कुमार सिंह, परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के जिलाध्यक्ष Vijay Kumar Singh, T S U N S S के जिलाध्यक्ष अमित सुमन समेत कई शिक्षक संगठन इस बैठक में शामिल हुए। इन सभी ने संयुक्त रूप से कहा कि जिला प्रशासन द्वारा स्कूलों की मॉनिटरिंग एवं उपस्थिति बनाने के लिए लागू किए जाने वाले मोबाइल ऐप का विरोध नहीं करते हैं। इस ऐप को लागू करने के लिए मोबाइल सेट, सिम कार्ड व डाटा की जरूरत पड़ेगी। प्रशासन द्वारा यह भी उपलब्ध कराया जाए। इस मौके पर सुबोध कुमार, कर्मवीर सिंह, मनोज कुमार सिंह, सुबोध सुमन, रवि रवि रंजन कुमार, अनिल प्रियदर्शी सहित दर्जनों शिक्षक उपस्थित थे। अशोक पांडे, सचिव विनय यादव, अनिल कुमार सिंह, मार्कंडेय सिंह, छट्टू सिंह, कुंदन ठाकुर, मनोज कुमार सिंह आदि शिक्षकों ने कहा कि जब यह सिस्टम बिहार में लागू नहीं है तो औरंगाबाद में क्यों? इस ऐप को लागू होने से प्रशासन का तानाशाही रवैया प्रतीक होता है। ऐप के माध्यम से सेल्फी लेने में भी दिक्कत हो रही है, क्योंकि लगभग 50 प्रतिशत शिक्षिकाएं हैं। ऐसे में एक साथ सेल्फी लेकर ऐप पर डाउनलोड करना अपनी निजता के सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर साझा करने जैसा है, जो कानूनन तरीके से सही नहीं है। यदि जिला प्रशासन द्वारा इस ऐप को नहीं रोका गया तो जिले के सभी प्रधानाध्यापक एमडीएम जो गैर शैक्षणिक कार्य है, इसका भी बीआरएसएस रिपोर्ट नहीं देंगे। साथ ही समन्वय समिति 22 नवंबर को अगली बैठक कर आगे की रणनीति तैयार करेगी। इधर जिला प्रशासन भी School monitoring app को लेकर सख्त है। एक ओर इस मोबाइल ऐप का विरोध लगातार शिक्षक कर रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ प्रशासन इस ऐप को लागू करने को लेकर सख्त है। वरीय स्तर से जिला शिक्षा पदाधिकारी को इस ऐप को पूरी तरह लागू करने का निर्देश दिया गया है। जिला शिक्षा पदाधिकारी मोहम्मद अलीम द्वारा भी सभी स्कूलों को निर्देश दे दिया गया है और ऐप पर तस्वीर अपलोड करने को कहा गया है। इधर प्रशासनिक अधिकारियों की माने तो इस मोबाइल ऐप का विरोध वही शिक्षक कर रहे हैं तो जो विद्यालय से किसी न किसी बहाने अक्सर गायब रहते थे। वहीं बच्चों की उपस्थिति में हेर फेर कर उनका फायदा उठाते थे। मगर मोबाइल ऐप को लागू करने के बाद शिक्षकों को समय से स्कूल जाना और आना बाध्यता हो जाएगी। बच्चों की उपस्थिति की स्थिति क्या होती है, इसकी निगरानी भी होती रहेगी। यही वजह है कि कुछ शिक्षक व शिक्षक नेता इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन यह मोबाइल ऐप सिस्टम हर हाल में लागू होगा। वैसे देखना दिलचस्प होगा कि शिक्षकों में शिक्षकों के लगातार विरोध के बाद प्रशासन द्वारा क्या कदम उठाया जाता है। खबरों में आज बस इतना ही। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब, ताकि शिक्षक और शिक्षा विभाग की खबरों से आप रहे अपडेट। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।